लगातार विपक्ष की बैठक पर आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता यानी कि जैस्मीन शाह का बयान इस बीच सामने आ गया है। विपक्षी दलों की बैठक बहुत ही अच्छी रही, ये जिक्र उनकी ओर से किया गया। जैस्मीन शाह ने यह जिक्र किया कि विपक्षी जो दल मिले हैं उनकी बैठक बहुत अच्छी रही है। विपक्षी दलों की बैठक से बीजेपी बौखला गई है। जैस्मीन शाह ने यह जिक्र किया। केंद्र के अध्यादेश पर कांग्रेस की चुप्पी पर जैस्मीन शाह ने जिक्र किया है। अध्यादेश के समर्थन में कांग्रेस ने हां और ना कुछ भी नहीं कहा है। सभी विपक्षी दलों ने कांग्रेस पर दबाव बनाया था। हालांकि ये जानकारी भी जैस्मीन शाह की ओर से दी गई है कि दबाव बनाने का प्रयास कांग्रेस को लेकर किया गया था कि अध्यादेश को लेकर समर्थन दिया जाए और 11 दलों ने अध्यादेश पर केजरीवाल सरकार का समर्थन किया है। 11 दल जो थे वहां पर मौजूद, उन्होंने केजरीवाल का समर्थन किया। केवल कांग्रेस ने अध्यादेश पर चुप्पी साध रखी थी। जैस्मीन शाह की ओर से कहा गया है कांग्रेस के पंजाब और दिल्ली के नेता अध्यादेश के समर्थन में हैं। कांग्रेस बताए कि वो देश के साथ हैं या फिर मोदी जी के साथ हैं। ये भी उन्होंने कहा। विपक्ष की जिस बैठक में कांग्रेस होगी उसमें आम आदमी पार्टी नहीं होगी, ये पहले ही स्पष्ट हो चुका है।
विपक्ष की बैठक राहें एक करने की थी, लेकिन अंत में बैठक खत्म होते होते राहें अलग हो चुकी और राहें भी उन्हीं की अलग होती हुई दिखाई दे रही जिनको लेके अध्यादेश के लिए समर्थन की जंग पहले दिन से लगी हुई थी। बात कर लेना चाहेंगे आम आदमी पार्टी से सीनियर लीडर जैस्मीन शाह हमारे साथ हैं। जैस्मीन जी, कैसे देखते हैं आप, क्योंकि अरविंद केजरीवाल ने बैठक में जाने से पहले ही चिट्ठी लेके स्पष्ट किया था कि अध्यादेश पर सबसे पहले चर्चा की जाएगी, लेकिन कांग्रेस ने अभी भी बातों को स्पष्ट नहीं किया।
देखिए, ये दिल्ली के ऊपर जो एक काला अध्यादेश थोपा गया है वो पूरी देश की जनता समझती है कि ये लोकतंत्र की हत्या है, संविधान की हत्या है और सुप्रीम कोर्ट के मुंह पे एक तमाचा है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को रिवर्स करते हुए, पलटते हुए ये अध्यादेश लाया गया था। और ये भी साफ है कि अगर ऐसे अध्यादेश को दिल्ली में आज आप नहीं रोक पाते हैं संसद में पास होते हुए, तो ये कल किसी भी राज्य सरकार पे लागू हो सकता है और राज्य सरकार की ताकतें छीनी जा सकती है। तो आज जो मीटिंग पटना में हुई, पंद्रह दलों की मीटिंग हुई, बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग थी। इसमें तमाम मुद्दों पे डिस्कशन हुआ, अध्यादेश पे भी डिस्कशन हुआ। इसमें बारह ऐसे दल हैं जिनके राज्यसभा में सांसद हैं और इन बारह दलों में से ग्यारह दल एक साथ हैं, एकजुट हैं, कह रहे हैं कि इस अध्यादेश का हम विरोध करते हैं, राज्यसभा में हम इसका विरोध करेंगे। केवल और केवल कांग्रेस चुप्पी धारी हुई है। हमें उम्मीद थी कि आज इस पे स्पष्टीकरण कांग्रेस करेगा। आज केवल आम आदमी पार्टी नहीं, विपक्ष की सारी पार्टियों ने काफी समझाने की कोशिश करी कांग्रेस को कि ये क्यों इतना खतरनाक अध्यादेश है और क्यों इसका आपको विरोध करना चाहिए, लेकिन फिर भी कांग्रेस ने चुप्पी धारी। इतना ही नहीं, कांग्रेस के जो वरिष्ठ नेता हैं, इनके दिल्ली और पंजाब के नेता, वो तो आज भी खुल्लम खुल्ला कह रहे हैं कि नहीं, इस पे हमें मोदी सरकार का साथ देना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन का साथ नहीं देना चाहिए, दिल्ली के लोगों का साथ नहीं देना चाहिए।
अच्छा, कुछ सूत्रों के द्वारा हमें यह भी पता चल रहा है कि कांग्रेस की भाजपा के साथ बातचीत चल रही है, बैकरूम टॉक्स चल रही है कि जब ये अध्यादेश राज्यसभा में लाया जाएगा तो हम वॉकआउट कर देंगे, एब्सटेन कर लेंगे वोटिंग से, ताकि भाजपा को इसका फायदा मिले। तो मेरे ख्याल से अब ये समय आ गया है कि कांग्रेस को अब चुनना चाहिए कि क्या वो देश के संविधान के साथ खड़े हैं या मोदी सरकार के साथ खड़े हैं।
लेकिन जैस्मीन जी, कांग्रेस ने कहा है कि सत्र की शुरुआत तो होने दें, थोड़ा सा इंतजार कर ले, इतनी जल्दबाजी क्यों है। मना भी नहीं किया लेकिन हाँ भी नहीं किया। साथ ही ये भी कहा है कि शिमला में अगली बैठक होगी जिससे 2024 को लेकर रणनीति बनाई जाए। आम आदमी पार्टी क्या उस बैठक में शामिल होगी?
देखिए, पहले तो मैं कांग्रेस के स्टेटमेंट पे ये इतना कह दूँ कि ऐसा मुद्दा जो ब्लैक एंड वाइट है, जिसे कहते हैं ब्लैक एंड वाइट मुद्दा है, जहां पे दिन दहाड़े संविधान की हत्या की जा रही है, एक चुनी हुई सरकार से सारी ताकतें छीनी जा रही है, उस पे तो एक दिन के अंदर आपकी प्रतिक्रिया आनी चाहिए और सारा विपक्ष एक साथ इस पे खड़ा है। एक महीना बीत चुका है, अभी भी आप चुप्पी धारे हुए हैं, अभी भी कह रहे हैं कि नहीं हम तीन महीने बाद सोचेंगे इसके बारे में। तो कहीं ना कहीं ये संदेह जरूर पैदा करता है कि इनकी मंशा क्या है, क्या इनकी बीजेपी के साथ कोई सेटिंग तो हुई नहीं हुई। और इसलिए हम कह रहे हैं कि अगर आने वाले दिनों में कांग्रेस अपना पक्ष साफ नहीं करता तो ऐसा कोई भी गठबंधन या ऐसी कोई भी बैठक होती है जिसमें सारे विपक्षी दल आते हैं और अगर उसका हिस्सा कांग्रेस होती है तो आम आदमी पार्टी का उसका हिस्सा रहना मुश्किल हो जाएगा।
लेकिन फिर कहीं ना कहीं सवाल आम आदमी पार्टी पे उठेंगे कि विपक्षों की एकता में आम आदमी पार्टी ने बाधा डाली है और शायद इसीलिए 2024 का चुनाव भी विपक्ष हारता है तो जिम्मेदार आम आदमी पार्टी को ठहराएगा। इसके लिए कितने तैयार हैं आप?
देखिए, जितनी भी बातें अब तक मैंने कही हैं उसका एक समीकरण तो केवल यही रहेगा कि आज विपक्षी एकता में बाधा डालने का काम केवल और केवल कांग्रेस कर रहा है। जहां पे आज पंद्रह पार्टियां मिली, उनमें से चौदह पार्टियां एक साथ हैं, एक साथ खड़ी हैं। केवल हम नहीं कह रहे हैं कि इस ऑर्डिनेंस का विरोध करना चाहिए, सारी पार्टियां कह रही हैं, केवल और केवल कांग्रेस कह रही है कि नहीं हम इसमें मोदी जी के साथ हैं। तो अगर विपक्षी एकजुटता नहीं बनती है तो मेरे ख्याल से इसका श्रेय भी कांग्रेस को जाना चाहिए।
एक अंतिम सवाल, बीजेपी कह रही है बैठक हुई, हमने तो पहले ही कहा था विफल हो जाएगी अंत तक आते आते, लेकिन बैठक ही टाइट टाइम फिस हो गई।
ये कहना गलत होगा, खैर बीजेपी की मजबूरी है, इनकी बौखलाहट भी है, उनको उनको पता है कि उन्होंने पाँच साल कुछ काम नहीं किया तो कुछ ना कुछ करके विपक्ष को टारगेट करते रहेंगे। और मैं ये नहीं कहूँगा कि विपक्ष की बैठक आज फेल हुई, मैंने जैसे कहा कि कई मुद्दों पे चर्चा हुई, अहम मुद्दों पे चर्चा हुई और हम पूरी मीटिंग में बने रहे। लेकिन एक ऐसा मुद्दा जो दिल्ली से संबंधित था जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन की हत्या की जा रही है, केवल और केवल कांग्रेस आज उस पर भी चुप रहा और उसी से आज हमें दुख है।
आपने कहा हम पूरी मीटिंग में बने रहे, लेकिन अंत में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें सम्मिलित नहीं हुए।
नहीं, उसके पीछे जो भी कारण रहे मैटर वो नहीं है। आ, हमें किसी को दिखाना नहीं दिखाना वो चीज़ मेरे ख्याल से मायने नहीं रखती। मुद्दों पर आपका क्या पक्ष है वो मायने रखता है।
आप विपक्ष के साथ हैं?
अगर नहीं होते तो हम पटना क्यों जाते? हम इतने टाइम से विपक्ष से जो मीटिंग भी कर रहे हैं, दिल्ली अध्यादेश पे सारे विपक्षी पार्टियों को एक साथ लाने का काम केजरीवाल जी ने भी तो किया है। तो हम विपक्ष के साथ खड़े हैं, हम संविधान के साथ खड़े हैं। कल को अगर कांग्रेस की किसी चुनी हुई सरकारों से के ऊपर हमला होता है तो आम आदमी पार्टी पहले अपनी आवाज़ बुलंद करेगी। लेकिन कांग्रेस का ये जो दोगलापन है कि जब आम आदमी पार्टी की बात आती है तो वो भाजपा के खिलाफ, भाजपा के साथ खड़ी हो जाती है, भले संविधान की भी बलिदान क्यों ना देना पड़े।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। हमने बात की आम आदमी पार्टी से सीनियर लीडर जैस्मीन शाह से। तो देखते हैं जुदा जुदा राहें आखिर कब एक होती हैं और विपक्ष की एकता अगर मजबूत नहीं होती तो इसके लिए जिम्मेदार आम आदमी पार्टी या कांग्रेस में से कौन होता है। वीडियो जर्नलिस्ट निशांत के साथ मैं कंचन अरोड़ा, दिल्ली, हिन्दी ख़बर।